तो हेलो दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि यूट्यूब वीडियो का thumbnail कैसे बनाते हैं, ठीक है ना। दोस्तों देखिए, thumbnail आपका जितना अच्छा होता है, जितना अट्रैक्टिव होता है, आपके वीडियोज़ पर व्यूज़ उतना ही ज़्यादा आते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, फिर बिना किसी देरी के मैं आपको बताता हूँ कि अपने यूट्यूब वीडियोज़ के लिए thumbnail कैसे बनाते हैं। इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। इस चैनल पर आपको ऐसे ही टैक्स रिलेटेड वीडियोज़ मिलती रहती हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको बताता हूँ कि thumbnail कितना इंपॉर्टेंट होता है यूट्यूब वीडियोज़ के लिए, ठीक है ना। तो यदि आप यूट्यूब पर ग्रो करना चाहते हैं, यूट्यूब पर सफल होना चाहते हैं, यूट्यूब से कुछ पैसे कमाना चाहते हैं और पैसे के साथ साथ आप अपना नाम बनाना चाहते हैं यूट्यूब में, ठीक है, तो यूट्यूब की दुनिया इतनी आसान भी नहीं होती है जितना कि नए यूट्यूबर समझते हैं, ठीक है। तो यूट्यूब पर भी बहुत संघर्ष होता है। यूट्यूब पर सफल होने के लिए thumbnail का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण योगदान होता है। यदि आप thumbnail अच्छे से बनाना सीख जाते हैं, ठीक है, तो दोस्तों आप लोग यूट्यूब पर ग्रो कर पाएंगे, सफल हो पाएंगे और यूट्यूब से थोड़ा बहुत पैसा कमा पाएंगे, थोड़ा बहुत क्या अच्छा खासा पैसा कमा पाएंगे। बट यदि आप लोग thumbnail ही अच्छा से नहीं बना पाते हैं तो आप लोग यूट्यूब पर कभी भी सफल नहीं हो सकते। इसलिए दोस्तों thumbnail बनाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, thumbnail अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव बनाना होगा, ठीक है। अट्रैक्टिव का मतलब होता है कि क्लिकेबल होना चाहिए। जैसे ही लोग आपके thumbnail पर नज़र डालते हैं, जैसे आप लोग आपके thumbnail को देखें, वैसे तुरंत उनसे क्लिक किए बिना रहा ना जाए। मतलब कि यदि वो बंदा नया है यूट्यूब पर, ठीक है ना, और वो कोई टॉपिक ढूंढ रहा है, किसी टॉपिक पर उसको वीडियो चाहिए, ठीक है, तो यदि उस टॉपिक पर बहुत सारे वीडियो आते हैं सर्च में, तो यदि उस बंदे को आपका thumbnail अच्छा लगता है तो वो दस वीडियो को छोड़ करके, भले उनके वीडियो सबसे ऊपर सर्च में आते हैं, लेकिन वो दस वीडियो को छोड़ करके यदि उसे आपके वीडियो का thumbnail अच्छा लगता है, आपका thumbnail अट्रैक्टिव बना हुआ है, तो वो आपके वीडियो में क्लिक करेगा। इसलिए दोस्तों thumbnail बनाते समय ये ध्यान रखें कि हमें thumbnail कैसा बनाना है और और आपको पहले यूट्यूब पर सर्च कर लेना है कि thumbnail कैसे कैसे बने हैं, और उसके बाद आप सभी वीडियोज़ के thumbnail देख करके उसके बाद आप सोचिए कि आप इनसे कितना बेहतर, कितना अच्छा thumbnail बना सकते हैं। सो दोस्तों उसके बाद ही thumbnail बनाना स्टार्ट करना है आपको। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि thumbnail कैसे बनाना है मोबाइल फ़ोन से।
आपको प्ले स्टोर में मिलेगा, तो मैं जाता हूँ प्ले स्टोर में और यहाँ पर आपको सर्च करना है। वैसे तो thumbnail बनाने वाले बहुत से एप्लीकेशन होते हैं अलग अलग, कुछ पेड हैं और कुछ फ्री वाले हैं, तो मैं आपको फ्री वाला दिखाऊंगा, पिक्सल लैब, ठीक है ना, एक ये है। तो ये मैंने पहले से डाउनलोड किया हुआ है, तो डायरेक्ट ओपन का ऑप्शन है मेरे में, तो यहाँ पर ओपन करता हूँ मैं और इस तरह से पेज आपको मिलता है इसका। फिर आपको करना क्या है, सबसे पहले देखिए यूट्यूब पर जो वीडियो है उनके लिए आपको thumbnail बनाना है। तो हर वीडियो में, यानी कि Instagram के वीडियो में अलग thumbnail लगता है, Facebook पेज के वीडियोज़ में अलग thumbnail लगता है, बट यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यूट्यूब वीडियोज़ के thumbnail के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको साइज़ सेलेक्ट करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं थ्री डॉट्स में क्लिक करूँगा यहाँ से और इसमें इमेज साइज़ पर ओके करूँगा। फिर यहाँ पर कस्टम thumbnail पर और यहाँ पर आता है YouTube thumbnail, इसमें ओके कर देना है। तो ये साइज आ जाएगी आपके सामने। फिर आप इसे रिमूव कर सकते हैं इस ए वाले ऑप्शन में क्लिक करके और डिलीट में ओके कर देंगे। फिर जो ये पीछे का बैकग्राउंड कलर है इसे चेंज करना है, तो इसमें आएंगे और इस पर आने के बाद यहाँ से चेंज कर सकते हैं, कोई सा भी कलर ले सकते हैं। तो मैंने येलो कलर ले लिया है, यानी कि पीला कलर, ठीक है। अब आपको करना क्या है, जो प्लस का निशान है इस प्लस में आकर के आप यहाँ से फ्रॉम गैलरी से अपनी फ़ोटो ले सकते हैं, कोई भी फ़ोटो जैसे कि आप लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं ऑलरेडी बहुत सारी फ़ोटोज़ है मेरी, तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ इसको सिलेक्ट और ये है, ठीक है। और इसका बैकग्राउंड अभी हटा हुआ है देखिए, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा कि इस फ़ोटोज़ का बैकग्राउंड कैसे हटाते हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी उस वीडियो की कि किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं, ठीक है। तो उस वीडियो को आप जा करके देख सकते हैं कि फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव कैसे करना है। फिर इस फ़ोटो में जो बॉर्डर होता है फ़ोटो का, तो बॉर्डर भी आप चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे आप इस फ़ोटो को एडिट करने के लिए देखिए दो ऑप्शन रहते हैं, एक फ़ोटो एडिटिंग होती है, तो अभी अभी मैं आपको फ़ोटो एडिटिंग बता रहा हूँ। फिर एक होता है टेक्स्ट एडिटिंग, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे फ़ोटो एडिट करने के लिए यहाँ, फिर यहाँ से इतने सारे ऑप्शन हैं, ठीक है ना। ये साइज़ है, छोटा बड़ा कर सकते हैं आप। और फिर ये पोजीशन है, पोजीशन कहीं भी ला सकते हैं। और इसके बाद फिर ये ये पोजीशन है, अगर थोड़ा थोड़ा आपको किसी साइड करना है, ठीक है। तो यहाँ से, और इस एप्लीकेशन में वैसे एक thumbnail बनाने के लिए, ऐसा सिंपल thumbnail बनाने के लिए बढ़िया फीचर मिल जाते हैं। यदि आप क्रॉप करना चाहते हैं फ़ोटो को तो यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, इतना कुछ भी। और फिर इसके बाद यहाँ एडजस्ट कर देते हैं हम। फिर यहाँ पर ओपेसिटी का ऑप्शन है, यानी कि आप कितना रखना चाहते हैं फ़ोटो को, कम ज़्यादा, ठीक है। कभी-कभी होता है ना कि हम एक फ़ोटो के नीचे दूसरी फ़ोटो लगाते हैं हल्का, तो और ऐसे ही। अब बात करते हैं स्ट्रोक की, यानी कि जो बॉर्डर होता है फ़ोटो का, तो उसे स्ट्रोक बोलते हैं। इसमें स्ट्रोक वाला ऑप्शन है, तो देखिए मैं स्ट्रोक में ओके करूँगा, फिर यहाँ पर रेड आ जाएगा, आ गया ना रेड। इसे हम मोटा और पतला कर सकते हैं इस तरह से। तो सिंपल में रखता हूँ अभी चार तीन में, और सिंपल ही है, ठीक है। रोटेट करना है तो रोटेट भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे रोटेट करना नहीं है अभी। और चलिए अब फ़ोटो आ गई हमारी, और फ़ोटो को एडिट करना भी मैंने आपको बता दिया।
अब हम इस फ़ोटो को लॉक कर देते हैं ताकि ये हिले ना, बाई चांस गलती से इसमें हाथ लग जाएगा तो अब ये हिलेगी नहीं, ठीक है। अब हम लेते हैं टेक्स्ट, तो टेक्स्ट यानी कि कुछ लिखना है हमको, तो ए पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ टेक्स्ट पर ओके करेंगे तो यहाँ आ जाएगा टेक्स्ट। फिर इस पेंसिल पर ओके करेंगे तो एडिट हो जाएगा। फिर यहाँ से आप डिलीट करके कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि अभी मैं बना रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको thumbnail कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख दूँगा thumbnail कैसे बनाते हैं, thumbnail कैसे बनाते हैं, ये मैंने लिख दिया है, ठीक है। और ये मैं अब इसे दोबारा सेट करना है तो दोबारा करेंगे, thumbnail कैसे बनाएं, और ये लिख दिया मैंने। और इसका भी कलर आप चेंज कर सकते हैं, रेड कर सकते हैं, ब्लैक, कुछ भी। और इससे थोड़ा सा मोटा करना है तो मोटा भी कर सकते हैं। यहाँ से स्टाइल में आएंगे और स्टाइल में आने के बाद इस बी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा मोटा और ये, ठीक है। अब करना क्या है, इसे कॉपी कर लेना है, या आप दूसरा लिखना चाहते हैं दूसरा भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा यूट्यूब YouTube videos के लिए, तो ये मैंने लिख दिया है। और ये ठीक है, दोनों चीज़ आ गई। और मैं इनका कलर चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा। thumbnail को मैंने रेड में कर दिया, अलग-अलग भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसको रख दिया है इस कलर में, ठीक है। तो ब्लैक ही रहने देते हैं। और अब एक और फ़ोटो लाना है यूट्यूब की, यूट्यूब के लोगों की, तो यहाँ पर फ्रॉम गैलरी से ओके करेंगे। फिर सबसे नीचे मैंने डाउनलोड कर ली है पहले से फ़ोटो को, तो डाउनलोड के ऑप्शन पर आऊँगा, सभी ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ये रखिए फ़ोटो, और ये इसको मैंने छोटा बड़ा कर दिया, ठीक है। इसमें ओके करके और एक लाइन और लिखना है मुझे, मैं लिख दूंगा यहाँ पर मोबाइल से, मोबाइल से, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया, ठीक है। और इस तरह से आप thumbnail बना सकते हैं। और जैसे अभी इस फ़ोटो के बॉर्डर को हमने रेड कलर किया है, इस, इसी तरह इसके भी बॉर्डर को हम रेड कलर में कर सकते हैं। जैसे कि इसको सेलेक्ट करते हैं, फिर स्ट्रोक पर आ जाना है आपको यहाँ से। और हाँ, एक ख़ास बात, यदि जो लिखा हुआ है टेक्स्ट तो इसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो चेंज हो जाएगा। देखिए ये बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इसमें क्लिक करेंगे तो बैकग्राउंड में वाइट आ जाएगा, यानी कि सफ़ेद आ जाएगा, कुछ भी करना है, ठीक है। ये मैंने कर दिया और इसका भी हम बैकग्राउंड चेंज कर देंगे। ये हमने थोड़ा सा खिसका लिया और बैकग्राउंड हम वाइट कर देंगे तो बढ़िया रहेगा।
ये हमने कर दिया बैकग्राउंड को वाइट, ठीक है। अब हमें करना क्या है, इससे भी थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं और ये हमारा थंबनेल बन चुका। सिर्फ मुझे इतना बनाना है, और भी आप किस तरह कर सकते हैं। अब जैसे यूट्यूब वीडियो के लिए तो मुझे इसका जो बॉर्डर है वो रेड कलर करना है, तो मैं यहाँ से कर दूँगा, स्ट्रोक पर आना है और यहाँ से रेड कलर में कर दूँगा। देखिए यहाँ से रेड कलर हो चुका है ये, ठीक है। तो हालांकि मुझे अभी कुछ नहीं करना, मैंने आपको बताने के लिए इसे बताया है। और बाकी फीचर्स भी होते हैं इस एप्लीकेशन में, तो जब आप यूज करेंगे, जैसे कि शैडो है तो शैडो में आ जाएगा पीछे शैडो कलर रेड कलर हो जाएगा, पीला, ब्लैक, ठीक है। तो बहुत सारे फीचर्स हैं, जब आप इसे दो चार दस दिन यूज करेंगे और इन फीचर्स को देखेंगे समझेंगे तो आपसे बनने लगेगा। अब ये थंबनेल बनाने के बाद फिर इसे सेव करना है गैलरी में, ठीक है। तो सेव करने के लिए क्या करेंगे आप, सिंपल यहाँ जो ये वाला ऑप्शन दिख रहा है ऊपर ये, ठीक है, तो इस पर ओके करेंगे। फिर यहाँ पर है save image, save as image, इस पर ओके करेंगे। फिर यहाँ से आपका थंबनेल कैसा होना चाहिए, एचडी में, तभी दोस्तों आपका थंबनेल अच्छा बढ़िया लाइट आए, आपके थंबनेल में लाइट आएगी। तो यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में डायमेंशन में क्लिक करके फिर वेरी हाई में ओके कर देना है। ये अल्ट्रा भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ वेरी हाई करूँगा तो थंबनेल दो एम बी से कम रहेगा। यदि दो एम बी से ज़्यादा थंबनेल आपका बनता है तो फिर थंबनेल नहीं लगेगा, ठीक है। और यहाँ सेव टू गैलरी पर ओके कर देना है।